अपने स्कीन के दाग धबे ऊपसे बहँत दिन से परशान हो तो ये पैक लगागा ठ्राइ कर लो आपको इतना अच्छा रिजल्ट मिलेगा कि आप हायरान हो जाओगी रिजल्ट देखे और आपकी स्कीन पर पुदाने से पुदाने दाग धबे हैं उसको गलास स्कीन बनाने में बहुत ही हेल्प रेमडी करती है पसंद आये तो सस्क्राइब जरूर कर दीजेगा तो इसके लिए सबसे पहले एक औरेंज ले लिए देख सकते हैं मैंने एक औरेंज ले रखाया क्योंकि हमें औरेंज पील की जरूरत है आप चाहे तो उसको घिसके डाल ताजा भी डाल स बॉल्प गुटनिस ब्रांट का है आप को भी ब्रांट का ले सकते हैं उसके बाद एक चमच मैंने चावल का आटा डाला क्योंकि इसके गोड़ा करने में बहुत ही हेल्प करता है उसमें मैंने हल्दी डाली है कस्तूरी हल्दी जो आपकी दाग धवों बहुत ज्यादा काम क्यों करती है उसके बाद एक चमच इसमें देख सकते हैं संद्रे का जूश डाला एकदम फ्रेजृस जूश डाला उसके बाद मैं बाद हगला सकते अ क எ सब्सक्ति करते हुद करने ले तो आप मार्केट वाला भी डाल सकते हैं उसके बाद मैंने तैयार करके सब से पहले फेस को yo करना है मैंने फेस्ट कर रखा था फ्रेंट उसके बाद मैंने जो टोमैटो का रस नीचोड़ लिया था टोमैटो को रव किया फेस पे रव करने के बाद इसके उपर हम अपना पैक अपलाई करेंगे कि टमाइटों की बहुत अच्छा काम करता आपके फेस को क्लीन कर देता है जितने में गंदगी होगा मैंने पूरे फेस पेस को अपलाई किया इस पैक को अपलाई करने के बाद आप चाहिए तो निक पर अपलाई कर सकते हैं इसको लगा कि मैंने 10-15 मिनट छोड़ा था 15 मिनट के पर ड्राई हो गया मैंने धोया नहीं है इसको अच्छे से मसाज कर से हमारी स्किन की जितनी भी डेट सेल से वह निकल जाएंगी उसके मैं थोड़ा से पैक हटा कर दिखा रहे हूं इसका बहुत ही बेस्ट रिजल्ट है देख सकते हैं धोके देखने के बाद तो रिजल्ट काफी अच्छा है पसंद आए मेरे वीडियो तो सस्क्राइब कर द कर दो काफी टिखने पूंजोंगी कर दो से को अधी झाते हैं तो सही बHisजा शाहीं